हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, welcome back to the channel the Rail Yatri. आज के वीडियो में मैं आपको train number 12542 Mumbai Gorakhpur Sant Kabirdham superfast express के बारे में जानकारी दूंगा। इस वीडियो में मैंने इस ट्रेन के रूट, ये ट्रेन कब चलती है, कौन-कौन से स्टेशनों पर रुकती है, कितनी देर रुकती है, इस ट्रेन में आपको कौन-कौन सी सुविधाएं मिल जाएंगी, इस प्रकार की सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे YouTube channel the rail Yatri को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे नए और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आते रहें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको train number 12542 Mumbai Gorakhpur Sant Kabirdham superfast express के बारे में जानकारी देता हूं। ये ट्रेन महाराष्ट्र के लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई से उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जंक्शन तक चलती है। ये ट्रेन हर दिन लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई से दिन में ग्यारह बजकर दस मिनट पर चलती है। इस ट्रेन को लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई से गोरखपुर जंक्शन तक के 1680 किलोमीटर के डिस्टेंस को पूरा करने में उनतीस घंटे 50 मिनट का समय लगता है। इस पूरी जर्नी में ये ट्रेन 15 स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकते हुए गोरखपुर जंक्शन पहुंचती है और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। अब मैं आपको इस ट्रेन की केटरिंग या फिर खान-पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में पेंट्री कार, ऑनबोर्ड केटरिंग और ई केटरिंग की सुविधा आपको मिल जाएगी। इस ट्रेन में आपको दोनों टाइप के तत्काल, प्रीमियम तत्काल और तत्काल की भी सुविधा मिल जाएगी। अब मैं आपको इस ट्रेन के लोकोमोटिव के बारे में जानकारी देता हूं। ये ट्रेन इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से चलती है। लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई से गोरखपुर जंक्शन तक इस ट्रेन का लोकोमोटिव कहीं पर भी चेंज नहीं किया जाता और इस ट्रेन का लोकोमोटिव हमेशा डब्ल्यू ए पी फोर होता है। अब मैं आपको इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन या फिर कोच कॉम्पोजिशन के बारे में जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में आठ जनरल क्लास वाले कोच, आठ स्लीपर क्लास वाले कोच, दो थर्ड एसी क्लास वाले कोच, एक सेकेंड एसी क्लास वाला कोच और एक पेंट्री कार वाला कोच इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में होता है। दोस्तों, मैंने इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन वाला पूरा लेआउट अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बनाया हुआ है, आप वहां से भी देख सकते हो कि इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में कोचेस की पोजीशन क्या होती है। ये ट्रेन लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई से छूटने के आधे घंटे पहले लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर आकर लग जाती है। इस ट्रेन का रिजर्वेशन चार्ट ट्रेन छूटने के तीन घंटे पहले भारतीय रेल द्वारा बना दिया जाता है।
अब मैं आपको इस ट्रेन के रूट के बारे में जानकारी देता हूं कि ये ट्रेन कौन से रूट से होकर गोरखपुर जंक्शन पहुंचती है और इस ट्रेन को कौन-कौन से स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकना होता है इस ट्रेन की पूरी जर्नी में। जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बता दिया था, Sant Kabir Dham Express हर दिन लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई से दिन में ग्यारह बजकर दस मिनट पर चलती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट इगतपुरी, यहाँ पर ट्रेन दिन में एक बजकर पैंतीस मिनट पर पहुँचती है और एक बजकर चालीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट भुसावल जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है और पाँच बजकर पचास मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट खंडवा जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात नौ बजे पहुँचती है और नौ बजकर पाँच मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट इटारसी जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात ग्यारह बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है और ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवा हॉल्ट भोपाल जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात एक बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है और एक बजकर पंद्रह मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठा हॉल्ट झांसी जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है और पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट उरई, यहाँ पर ट्रेन सुबह छः बजकर उनचास मिनट पर पहुँचती है और छः बजकर इक्यावन मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट पुखराएं, यहाँ पर ट्रेन सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है और सात बजकर सैंतालीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नवा हॉल्ट कानपुर सेंट्रल, यहाँ पर ट्रेन सुबह नौ बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है और दस बजे ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट ऐशबाग, यहाँ पर ट्रेन दिन में ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर पहुँचती है और ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पंद्रह मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट बादशाह नगर, यहाँ पर ट्रेन दिन में ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर पहुँचती है और ग्यारह बजकर उनसठ मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बारहवां हॉल्ट गोंडा जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन दिन में दो बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है और दो बजकर दस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तेरहवां हॉल्ट बभनान, यहाँ पर ट्रेन दिन में दो बजकर इक्यावन मिनट पर पहुँचती है और दो बजकर तिरपन मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौदहवां हॉल्ट बस्ती, यहाँ पर ट्रेन दिन में तीन बजकर सत्ताईस मिनट पर पहुँचती है और तीन बजकर तीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन तीन मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पंद्रहवां हॉल्ट खलीलाबाद, यहाँ पर ट्रेन दिन में तीन बजकर बावन मिनट पर पहुँचती है और तीन बजकर चौवन मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सोलहवां और अंतिम हॉल्ट गोरखपुर जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन शाम पाँच बजे पहुँचती है।
दोस्तों, मैंने इस ट्रेन के किराए और किराए से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी इस वीडियो में नहीं दी है, क्योंकि जितने भी स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकते हुए ये ट्रेन गोरखपुर जंक्शन पहुंचती है, हर स्टेशन से अलग अलग टाइप का किराया होता है और बहुत सारी श्रेणियों में भी होता है। अगर मैं वो सारी जानकारी इस वीडियो में देता हूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैंने वो जानकारी इस वीडियो में नहीं दी है। लेकिन अगर आपको किराए और किराए से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप इंडियन रेलवेज़ के रिजर्वेशन काउंटर या फिर इंडियन रेलवेज़ के ऑफिशियल वेबसाइट आईआरसीटीसी से आप क्लियर कर सकते हो कि आपका किराया क्या होगा जिस भी स्टेशन से आप इस ट्रेन में सफ़र करना चाहते हो। दोस्तों, अगर आपका इस वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब दूंगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो कैसा था। And friends, thanks for watching the Rail Yatri channel and keep supporting.